हेलो बच्चों, आज हम एनटीए के मॉक टेस्ट नंबर 11 में बायोलॉजी के 90 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। हेलो बच्चों, Gangwar institute for NEET channel पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं Dr. Hariom Gangwar और बेटा एनटीए के मॉक टेस्ट को स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें मैं आपको बताना चाहता हूं। जैसे कि आप इस समय स्क्रीन पे देख रहे होंगे कि एक बुक आपको दिखाई दे रही है, ऑब्जेक्टिव बायो नीट। तो ये बुक मैंने लिखी है, इसके इसमें क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है वो एनसीईआरटी बेस्ड भी हैं और एनसीईआरटी के बाहर के क्वेश्चन भी हैं। सिंगेज पब्लिकेशन इस बुक को पब्लिश करता है पिछले तीन वर्षों से और लाखों बच्चे इस बुक का फ़ायदा उठा रहे हैं। आप देख रहे हैं कि एनटीए के मॉक टेस्ट में बहुत सारे क्वेश्चन बेटा आपके एनसीईआरटी के बाहर से पूछे जा रहे हैं और अगर आपने पिछले टेस्ट देखे हो तो मैंने लगातार इस बुक के बारे में बात की, बायोनीट के बारे में। तो बेटा उसी बुक का बुक का ये आपको यहाँ पर एक कवर पेज दिखाया गया है। ये आपको अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट दोनों जगह मिल जाएगा, तो अगर आप चाहें तो इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, ये पार्ट टू है उसी बुक का। इसके अलावा जैसे ये इंस्पेक्शन बुक का मैं नाम लेता रहता हूँ बेटा, ये मैं उन बच्चों को प्रोवाइड करता हूँ जो अपने यहाँ कोचिंग करते हैं, है ना, क्लासरूम प्रोग्राम वाले बच्चों को ये बुक दी जाती है। एनसीईआरटी टैबलेट, ये बुक भी बेटा फ्लिपकार्ट पे, अमेजॉन पे अवेलेबल रहती है। ये बुक मैं सेल्फ पब्लिश करता हूँ। इसमें आपको एनसीईआरटी के थ्योरी के हिसाब से बहुत सारे फ्लो डायग्राम दिए गए हैं, कुछ आपको शॉर्ट और कंसाइज पॉइंट दिए गए ताकि आप आसानी से चीज़ों को याद कर पाएँ। और एनसीईआरटी के जितने भी करेक्शन किए गए 2019 तक, वो सारे करेक्शन भी इसमें शामिल हैं। इसके अलावा एक बुक और सिंगेज पब्लिकेशन के थ्रू बेटा आती बुल्स आई, इसमें शॉर्ट फॉर्म में एनसीईआरटी को सिंप्लीफाई करके दिया गया और हर चैप्टर में 90 क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। तो बेटा ये एनटीए का मॉक टेस्ट नंबर हम 11 करने जा रहे हैं और मॉक टेस्ट 10 बेटा कल अपलोड कर दिया गया था, काफ़ी बच्चों ने देखा है। तो मॉक टेस्ट 11 बेटा इसके 90 क्वेश्चन बायोलॉजी के हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है बेटा यहाँ पर, an undifferentiated layer mesoglea is present in. अब बेटा जो मीजोग्लिया है ये सिलेंट्रेटा में पाया जाता है। सिलेंट्रेटा में एक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में मीजोग्लिया नाम की लेयर पाई जाती है। तो आपको इन चार ऑप्शन में से वो एग्जाम्पल ढूंढना है जो सिलेंट्रेटा फाइलम का मेंबर हो। तो अगर फेशियोला की बात करें बेटा तो ये प्लेटी हेलमिंथ का मेंबर है, एंकाइलोस्टोमा एस्क हेलमिंथ का मेंबर है, हेरुडेनेरिया एनिलिडा का मेंबर है, एडम्सिया सिलेंट्रेटा का मेंबर। तो यानी एडम्सिया में मीजोग्लिया नाम की लेयर प्रेजेंट होगी। Question number two, a variety effective against shoot and fruit borer. बेटा इन चार ऑप्शन को जो आपको दिखाए गए हैं इन्हें आर्टिफिशियल हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक के द्वारा बनाया गया है, या आप कह सकते हैं hybridization followed by artificial selection से बनाया गया है। तो इनमें जो पूसा सवानी है ये फ्रूट सूट और फ्रूट बोरर से रेजिस्टेंट होती है। जो पूसा गौरव है ये एफिड से रेजिस्टेंट होती है।
पूसा सेम टू और पूसा सेम थ्री की बात करें तो ये जैसिड से रेजिस्टेंट होती हैं, इसके अलावा एफिड से रेजिस्टेंट होती हैं और फ्रूट बोरर से रेजिस्टेंट होती हैं, फ्रूट बोरर से रेजिस्टेंट होती हैं। जो पूसा सवानी है बेटा ये भिंडी की, भिंडी की एक वैरायटी है जो कि सूट और फ्रूट बोरर से रेजिस्टेंट होती है। ये क्वेश्चन कठिन है, एनसीईआरटी में आपको दिया गया है। अगला क्वेश्चन बहुत आसान है, butyric acid is produced by. Butyric acid का प्रोडक्शन बेटा क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम नाम के बैक्टीरिया के द्वारा किया जाता है। क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम से ब्यूटायरिक एसिड को प्रोड्यूस किया जाता है। जो एस्परजिलस नाइगर है बेटा ये सिट्रिक एसिड को प्रोड्यूस करता है, सिट्रिक एसिड। एसिटोबैक्टर एसिटाई की बात करें तो बेटा ये एसिटिक एसिड को प्रोड्यूस करता है, एसिटिक एसिड। और लैक्टोबैसिलस की बात करें बेटा तो ये लैक्टिक एसिड को प्रोड्यूस करता है, लैक्टिक एसिड को प्रोड्यूस करता है। क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, नाम में ही ब्यूटाइलिकम है, यहीं से आप लिंक कर सकते हो ब्यूटायरिक को। Question number four, every hundred M L of oxygenated blood can deliver around. NCERT में बेटा लिखा कि हंड्रेड एम एल जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है ये पाँच एम एल ऑक्सीजन टिश्यू को डिलीवर करता है और hundred M L deoxygenated blood four M L C O two alveoli को डिलीवर करती है। Question number five, sometime a few chromosome have non staining secondary constriction at a constant location, this give appearance to a small fragment called. इस फ्रेगमेंट को बेटा सैटेलाइट के नाम से या फिर ट्रॉबैंड के नाम से जाना जाता है, इसे सैटेलाइट या ट्रॉबैंड के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा है, एक growth curve of plant is shown below, the mathematical expression for this growth curve will be. बेटा जो ग्रोथ कर्व आपको दिखाया गया, देखिए इसमें एक्सपोनेंशियल ग्रोथ आपको दिखाई गई है, तो ये जो ग्रोथ है बेटा ये जियोमेट्रिक ग्रोथ आपको दिखाई गई है। जियोमेट्रिक ग्रोथ कर्व में तीन फेज होते हैं, लैग फेज, एक्सपोनेंशियल फेज और स्टेशनरी फेज। तो जो जियोमेट्रिक ग्रोथ होती है बेटा उसकी इक्वेशन होती है W one is equal to W naught E to power R T, तो आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन में बेटा आपको बताया गया है the age pyramid for human population is shown below, which of the following conclusion can be drawn from the given age pyramid. बेटा मैंने आपको इसको सॉल्व करने का तरीका बताया था क्रैश कोर्स में। ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन चैप्टर मैंने सिखाया था कि अगर pre reproductive population, pre reproductive population अगर रिप्रोडक्टिव पॉपुलेशन की तुलना में ज़्यादा है तो इससे इंक्रीजिंग या एक्सपेंडिंग पॉपुलेशन या ग्रोइंग पॉपुलेशन के नाम से जाना जाता है। तो ये जो ग्राफ यहाँ पर आपको दिया गया ये रिप्रेजेंट करता है कि पॉपुलेशन यंग है और ग्रो कर रही है, तो ए आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Question number eight, aggregate of lymphoid tissue present in the distal portion of small intestine are known as. बेटा स्मॉल इंटेस्टाइन में जो लिम्फॉइड टिश्यू पाया जाता है इसे पेयर्स पैचेस के नाम से जाना जाता है। एनसीईआरटी ने ये जरूर लिखा कि पेयर पैचेज स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, लेकिन डिस्टल पोर्शन, ऐसी बातें एनसीईआरटी में नहीं लिखी हैं।
What is correct about the compound epithelium? Compound epithelium की बात करें बेटा तो पहला ऑप्शन है इट इज मल्टी लेयर्ड, सही है। सिंपल एपिथेलियम सिंगल लेयर्ड होती है, कंपाउंड एपिथेलियम मल्टी लेयर्ड होती है। Its main function is protection against chemical and mechanical stress, ये भी सही है। They cover inner lining of duct of salivary gland, ये भी सही। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑल हो जाएगा। तीनों बातें एनसीईआरटी में दी गई हैं। Question number 10, Felidae and Canidae are example of which taxonomic category? बेटा कैनिडी और फेलिडी ये फैमिली हैं। जो फेलिडी है ये कैट की फैमिली है और जो कैनिडी है ये डॉग की फैमिली है। तो कैनिडी और फैम, जो फेलिडी है ये फैमिली को रिप्रेजेंट करते हैं। Question number 11, which of the following is not a micronutrient? ये क्वेश्चन लगातार एनटीए के टेस्ट में पूछा जा रहा है। अब यहाँ पर आप देखिए तो बेटा मॉलिब्डेनम एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है, जिंक एक माइक्रोन्यूट्रिएंट है, बोरॉन एक माइक्रोन्यूट्रिएंट, जो मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम एक मैक्रोन्यूट्रिएंट का एग्जाम्पल है, तो ये माइक्रोन्यूट्रिएंट नहीं है, यही आपका आंसर हो जाएगा। बेटा ये जो सोल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ इसके लिए आप फीडबैक भी अपना जरूर दीजिएगा कमेंट करके, कैसा आपको लग रहा, क्या इंप्रूवमेंट और आप चाहते हैं, कुछ अगर आपके सजेशन हो तो वो भी आप कमेंट में जरूर लिखिएगा। वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो आप लाइक करिए, अपने फ्रेंड को शेयर करिए, क्योंकि आप लाइक करेंगे तो मुझे भी अप्रिसिएशन मिलेगा इससे। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। A scrubber in the exhaust of a chemical industrial plant remove. Scrubber की बेटा बात करते हैं तो स्क्रबर SO2 gas को रिमूव करने का काम करता है। S for the scrubber, S for the sulphur dioxide, ऐसे आप याद कर सकते हैं। बेटा पार्टिकुलेट मैटर जो यहाँ पर दिया गया, पार्टिकुलेट मैटर को रिमूव करने के लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का यूज किया जाता है। इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर का यूज करते हैं, स्क्रबर SO2 gases को रिलीज करता है। Question number 13, find out incorrect statement with respect to pollen grain. पहला ऑप्शन दिया गया generally spherical measuring about 25 to 50 micrometre, एकदम सही है। Exine less area in pollen wall are called germpore, बिल्कुल सही बेटा, जिस एरिया में एक्साइन नहीं पाया जाता है उसे जर्मपोर कहा जाता है। The vegetative cell is bigger, has abundant food reserve and large irregularly shaped nucleus, ये भी सही है। The generative cell has abundant cytoplasm and an irregular shape nucleus, ये गलत है बेटा। जो जनरेटिव सेल होती है वो स्मॉल होती है और स्पिंडल शेप की होती है, इसमें डेंस साइटोप्लाज्म होता है और न्यूक्लियस पाया जाता है। तो बेटा यहाँ पर जो डी ऑप्शन आपको दिया गया है ये डी ऑप्शन इनकरेक्ट है पॉलन ग्रेन के लिए। Question number 14, which part of human brain is concern with regulation of body temperature? ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है, एनटीए के टेस्ट में ही कई बार आपको दिया गया है। हाइपोथैलेमस बॉडी के टेम्परेचर को, भूख और प्यास को नियंत्रित करने का काम करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। नीट में कई बार पूछा गया और एनटीए के टेस्ट जो मैंने आपको करा उसमें ही कई बार आ चुका है।
Vector for dengue and chikungunya, बेटा डेंगू और चिकनगुनिया को फैलाने का काम करता है एडीज मॉस्किटो, ये भी एनसीईआरटी में आपको दिया गया है। डेंगू और चिकनगुनिया को एडीज मॉस्किटो फैलाता है, फाइलेरिया को क्यूलेक्स मॉस्किटो फैलाता है, और अगर हम बात करते हैं मलेरिया के बारे में तो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो मलेरिया को फैलाने का काम करती है। चारों के बारे में एनसीईआरटी ने दिया है, मलेरिया, फाइलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया। क्वेश्चन नंबर बेटा 16 आपको जो दिया गया है इसमें एक आपको ग्राफ दिखाया गया जहां पर बायोम डिस्ट्रीब्यूशन आपको दिया गया है, तो आपको एबीसी की पहचान करनी बेटा। तो यहाँ पर जो ए आपको दिखाया गया है ये आर्कटिक और अल्पाइन टुंड्रा, ए आर्कटिक और अल्पाइन टुंड्रा है। अब चारों ऑप्शन में देखिए केवल बी ऑप्शन में ए में आर्कटिक टुंड्रा लिखा हुआ है, तो बाकी ऑप्शन ऐसे भी खत्म हो गए, लेकिन बाकी चेक कर लीजिए। जो बी है बेटा ये डेजर्ट को रिप्रेजेंट करता है। सी की बात करें तो सी ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को रिप्रेजेंट करता है, है ना। यहाँ पर बेटा अगर इस, इस वाले आप फिगर को देखेंगे तो ये ग्रास लैंड को रिप्रेजेंट करता है, एनसीईआरटी का फिगर है बेटा ये। ये वाला जो आपको दिया गया ये टेम्परेट फॉरेस्ट को रिप्रेजेंट करता है, टेम्परेट फॉरेस्ट को। और ये जो आपको दिया गया ये कोनीफेरस फॉरेस्ट को रिप्रेजेंट करता है। तो आपको ये बात अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 17 पूछा है, in Eco R one the letter R is derive from. बेटा इको आर वन एक रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है और इस रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम में जो आर लेटर है बेटा ये आर लेटर स्ट्रेन को बताता है और स्ट्रेन का नाम क्या है, R Y thirteen. R Y thirteen strain का नाम है और इसी स्ट्रेन के नाम से आर लेटर लिया गया है इको आर वन में। Question number 18, Ascaris is characterised by. Ascaris की बेटा बात करें तो इसमें लिखा है absence of true coelom but presence of metamerism, गलत है बेटा। यहाँ पर ट्रू सिलोम नहीं होता है और मेटामेरिज्म नहीं पाई जाती है, लिखा प्रेजेंस तो गलत हो गया। Presence of neither true coelom nor metamerism, ये सही बेटा, ना तो ट्रू सिलोम होता है, देखिए एस्केरिस में स्यूडोसिलोम पाया जाता है और मेटामेरिज्म नहीं, यानी ट्रू सेगमेंटेशन नहीं पाया जाता है, तो यही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Question number 19, the anterior pituitary hormone that does not stimulate other endocrine gland. बेटा एंटीरियर पिट्यूटरी का जो हार्मोन दूसरी किसी एंडोक्राइन ग्लैंड को स्टिमुलेट नहीं करता है वो है सोमैटोट्रोपिन। सोमैटोट्रोपिन की बेटा बात करते हैं तो इसे ग्रोथ हार्मोन कहा जाता है और जो ग्रोथ हार्मोन है बेटा ये ग्रोथ हार्मोन किसी दूसरी एंडोक्राइन ग्लैंड पर काम नहीं करता है, बल्कि ये जो ग्रोथ हार्मोन है ये मसल के ऊपर आप कह सकते हैं बोन के ऊपर एक्ट करता है और उनमें ग्रोथ कराता है। अब देखिए जो थायरोट्रोपिन है बेटा ये थायराइड ग्लैंड के ऊपर एक्ट करता है, जबकि थायराइड एक एंडोक्राइन ग्लैंड है। गोनेडोट्रोपिन गोनेड के ऊपर एक्ट करता है, गोनेड से भी हार्मोन का सिक्रीशन होता है। वैसे गोनेड एंडोक्राइन भी होते हैं और ये दूसरे काम भी करते हैं, पूरी तरीके से एंडोक्राइन नहीं होते, लेकिन एंडोक्राइन फंक्शन होता है। एड्रीनोकार्टिकोट्रोपिन की बात करें बेटा तो ये एड्रिनल ग्लैंड के ऊपर एक्ट करते हैं, एड्रिनल कॉर्टेक्स के ऊपर। तो ये तीनों हार्मोन दूसरी एंडोक्राइन ग्लैंड पे एक्ट करते हैं, लेकिन सोमेटोट्रोपिन हार्मोन दूसरी किसी एंडोक्राइन ग्लैंड पे एक्ट नहीं करता है। बहुत बढ़िया सवाल है। Question number twenty, mark the odd one out. बेटा पिछले टेस्ट में मैंने आपको बताया था कि ऑड का मतलब क्या होता है। आपको ये देखना है कि जो चार ऑप्शन है उसमें से एक बाकी सबसे किस तरीके से अलग है। तो देखिए जरा, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, इसमें कार्बन देखिए कितनी होंगी, चार कार्बन होंगी। मैलिक एसिड में चार कार्बन, सिट्रिक एसिड में छह कार्बन, सक्सिनिक एसिड में चार कार्बन। तो आप खुद ही देखिए कि कौन सबसे अलग है। सिट्रिक एसिड यहाँ पर सबसे अलग है अगर हम कार्बन के नंबर के हिसाब से बात करें। और ये सब अगर कंपाउंड आप देखें तो जब क्रेब्स साइकिल आप पढ़ते हैं तो उसमें आपको ये मिलते हैं। Question number 21, isogamous reproduction and flagellated gamete can be observe in. बेटा आइसोगैमस कंडीशन और फ्लैजिलेटेड गैमीट यूलोथ्रिक्स में पाए जाते हैं। स्पाइरोगाइरा में आइसोगैमस कंडीशन तो होती है लेकिन नॉन फ्लैजिलेटेड गैमीट पाए जाते हैं। फ्यूकस की बात करें तो फ्यूकस में बेटा ऊगैमस कंडीशन प्रेजेंट होती है। क्लियर। पॉलीसाइफोनिया बेटा रेड एल्गी, तो रेड एल्गी में फ्लैजिलेटेड स्टेज नहीं पाई जाती और यहाँ पर भी ऊगैमस रिप्रोडक्शन प्रेजेंट है। तो यहाँ पर केवल यूलोथ्रिक्स ही आंसर हो सकता है। Question number 22, receptor associated with aortic arch and carotid artery can recognize changes in. बेटा ये जो breathing and exchange of gases chapter, उसमें आपको बताया गया कि एरोटिक आर्च और कैरोटिड आर्टरी से एसोसिएटेड जो रिसेप्टर होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन कंसंट्रेशन के प्रति जो उसके चेंजेस को रिकॉग्नाइज कर सकते हैं, उसके प्रति सेंसिटिव होते हैं। Question number 23, which of the following organism are correctly paired with its life span. अब बेटा यहाँ पर क्रो की बात करें तो क्रो की लाइफ स्पैन 15 ईयर होती, सही है। बटरफ्लाई की बेटा अगर हम बात करते हैं तो बटरफ्लाई की लाइफ स्पैन 3 वीक दी गई जो कि गलत है क्योंकि इसकी life span 1 to 2 weeks होती है। पैरेट की लाइफ स्पैन 40 ईयर दी गई जो कि गलत है बेटा, 140 ईयर्स होती है इसकी लाइफ स्पैन। क्रोकोडाइल की लाइफ स्पैन 100 से 150 दी गई जो कि 60 ईयर होती है। तो ये सब आपको डेटा याद होना चाहिए, एनसीईआरटी का डेटा है तो केवल ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है और यही आंसर हो जाएगा। Question number 24, the packaging of chromatin at higher level require an additional set of protein that collectively are referred to as. Higher level पे जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है that is NSC, non histone chromosomal protein की रिक्वायरमेंट होती है और लो लेवल पे हिस्टोन की जरूरत होती है, हायर लेवल पे एनएससी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है। Question number 25, which of the following statement is incorrect. चलिए पढ़ते हैं, एक देखते हैं।
Basmati rice is distinct for its unique aroma and flavour and 27 documented varieties of basmati are grown in India, सही है, आपको इनकरेक्ट ढूंढना है। Biopiracy is the term used to refer the use of bioresources by multinational companies and other organizations without proper authorization from the countries and people concerned without compensatory payment, ये भी सही डेफिनेशन है। Transgenic animal that produce useful biological product can be created by the introduction of portion of DNA which code for a particular product such as human protein alpha 1 antitrypsin used to treat phenylketonuria. ये गलत है बेटा, क्योंकि अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन से फिनाइल कीटोन्यूरिया को ट्रीट नहीं करते हैं बल्कि एम्फाइसीमा को ट्रीट करते हैं, एम्फाइसीमा। तो ये गलत हो गया स्टेटमेंट बेटा, और गलत ही ढूंढना था। फिर डी पढ़ लीजिए, the Indian government has set up organisation such as genetic engineering approval committee which will make decision regarding the validity of GM research and safety of introducing GM organism for public services. Crash course में अभी बायोटेक में जल्दी मैंने ये सब आपको पढ़ाया है। Question number 26, select the incorrect statement regarding the transport of gases in blood. चलिए पढ़ते हैं। About 97% of oxygen is transported by RBCs in the blood, एकदम सही है। Carbonic anhydrase is present in very high concentration in RBC, सही है। High PCO2 and low PO2 in tissue help in binding of carbon dioxide, एकदम सही है। CO2 की बाइंडिंग हीमोग्लोबिन से तब होगी जब PCO2 का लेवल ज़्यादा होगा। CO2 is carried in hemoglobin as carboxy hemoglobin, गलत है बेटा, ये मैंने पहले भी क्वेश्चन करा, एनटीए के टेस्ट में पूछा गया था। CO2 haemoglobin के साथ जब बाइंड करता है तो कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है, कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है। जबकि जब कार्बन मोनोऑक्साइड हीमोग्लोबिन से बाइंड करती है तब कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन का फॉर्मेशन होता है, तब कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन बनता है। Question number 27, the mathematical expression of diffusion pressure deficit. अब ये एनसीईआरटी में आपको नहीं दिया गया बेटा। डिफ्यूजन प्रेशर डेफिसिट को डीपीडी से रिप्रेजेंट करते हैं और DPD is equal to osmotic pressure minus turgor pressure. तो आपका स्टेटमेंट ए सही है। और ये मैंने आपको जो मेरी न्यूमेरिकल सीरीज है बेटा उसमें आपको मैंने क्वेश्चन करने का तरीका भी सिखाया था। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। In which technique to form an embryo in the laboratory a sperm is directly injected into the ovum. तो बेटा अगर हम स्पर्म को डायरेक्टली ओवम के अंदर इंजेक्ट करते हैं that is called ICSI, intracytoplasmic sperm injection, ये टेक्निक है यहाँ पर। Question number 29, Which kind of modification is seen in the given diagram. बेटा ये जो डायग्राम आपको दिखाया गया है, इस डायग्राम में आपको ये स्वीट पोटैटो का डायग्राम दिखाया गया जो कि एनसीईआरटी ने आपको दिया, ठीक है। ये स्वीट पोटैटो का डायग्राम है और इस डायग्राम में आपको जो स्वीट पोटैटो दिखाया गया बेटा उसकी एडवेंटिशियस रूट है जो फूड को स्टोर करने का काम करती है, और जो रूट फूड स्टोर करती है उन्हें फ्लैशी रूट कहा जाता है। तो ये एडवेंटिशियस रूट है स्वीट पोटैटो की जो कि फूड को स्टोर करती है। आप कह सकते हैं कि ये, ये स्वीट पोटैटो की फ्लैशी रूट है। Question number 30, kingdom Plantae include. Plantae kingdom में बेटा प्लांट को इंक्लूड किया जाता है। कौन कौन आएगा? Algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm and angiosperm. B answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 31 है बेटा, a change in the relative abundance of an allele within a population over a successive succession of generation is called. बेटा करें कि जो एक एलील है या एलीलिक फ्रीक्वेंसी है उसके रिलेटिव अबंडेंस में जो चेंज हो रहा है जनरेशन टू जनरेशन, इसे क्या कहा जाता है? That is named as micro evolution. इसे माइक्रो इवोल्यूशन कहा जाता है। और ये पॉइंट आपको एनसीईआरटी में नहीं दिया गया, ये एनसीईआरटी के बाहर का पॉइंट है। Question number 32, the formation of life was preceded by chemical evolution, this statement was given by. बेटा ये स्टेटमेंट दिया गया था ओपेरिन और हेल्डन के द्वारा। ओपेरिन और हेल्डन ने कहा था कि लाइफ की ओरिजिन के पहले केमिकल इवोल्यूशन हुआ था। Question number 33, fetal ejection reflex is produced by. खूब पूछा था बेटा, फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स की शुरुआत कौन करता? Fully develop foetus and placenta. ये NEET में ही 3-4 बार पूछा जा चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Algae used by Calvin and associate for photosynthetic research is. उन्होंने जो एल्गी का यूज किया था बेटा वो क्लोरेला का यूज किया था और एक सिनेडेस्मस का यूज किया था। क्लोरेला और सिनेडेस्मस दो एल्गी का यूज किया गया था। सिनेडेस्मस ये भी एनसीईआरटी में बेटा आपको नहीं दिया गया है, लेकिन इंस्पेक्शन अगर आपने पढ़ी होगी तो उसमें मैंने आपको बताया कि क्लोरेला और सिनेडेस्मस का यूज किया गया था। ये बायोनीट में क्वेश्चन भी है बेटा। Bio fertiliser include, bio fertiliser क्या होते हैं? ऐसे बायो का मतलब लिविंग, ऐसे लिविंग ऑर्गेनिज्म जो फसल की पैदावार को बढ़ा देते हैं उन्हें बायो फर्टिलाइजर कहा जाता है। तो बायो फर्टिलाइजर में नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया हो जाएंगे, rhizobium, nitrogen fixing cyanobacteria, Nostoc Anabaena, mycorrhiza भी हो जाएगा। यानी आंसर क्या होगा? ऑल। ये सभी बायो फर्टिलाइजर के एग्जाम्पल हैं बेटा, ये एनसीईआरटी में आपको दिया गया है।
Question number 36, the enzyme used to join the DNA fragment. बेटा डीएनए के फ्रेगमेंट को जोड़ने का काम कौन करता है? डीएनए लाइगेज। लाइगेज का मतलब ही लाइगेशन करने वाला, जोड़ने वाला। Question number 37, which is correct about the contraceptive method shown in the diagram below. बेटा ये जो डायग्राम आपको दिया गया ये कॉपर टी का डायग्राम है, तो आप बताइए कॉपर टी क्या करता है। देखिए यहाँ पर, अ, आपसे क्या कहा गया, करेक्ट अबाउट। तो करेक्ट अबाउट क्या है यहाँ पर देखिए लिखा है it releases calcium and that suppress sperm motility, गलत है। दूसरा it releases copper and that suppress sperm motility, ये सही है बेटा। ये जो कॉपर टी है धीरे धीरे कॉपर आयन को रिलीज करती है और कॉपर आयन स्पर्म की मोटिलिटी को सप्रेस कर देते हैं। Question number 38, uric acid is nitrogenous waste in. Uric acid किसका नाइट्रोजनस वेस्ट है बेटा? तो अगर हम बर्ड की बात करें और लिजर्ड की बात करें, लिजर्ड क्या है बेटा? ये रेप्टाइल है, तो रेप्टाइल और बर्ड में यूरिक एसिड नाइट्रोजनस वेस्ट होता है। अब यहाँ पर बेटा जैसे आपको इंसेक्ट दिया गया तो इंसेक्ट में तो यूरिक एसिड होता है, लेकिन अगर हम बोनी फिशेस की बात करते हैं तो जो बोनी फिशेस होती हैं बेटा उनमें अमोनिया एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट के तौर पे यूज किया जाता है, तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो जाएगा। फ्रॉग की बात करें बेटा तो जो फ्रॉग होते हैं ये यूरियोटेलिक होते हैं। कार्टिलेजिनस फिशेस की अगर हम बात करते हैं बेटा तो जो कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं ये यूरियोटेलिक होती हैं, तो ये भी आंसर यहाँ पर गलत हो जाएगा। मैमल की बेटा बात करें तो मैमल का नेचर कैसा होता है, मैमल यूरिया का एक्सक्रीशन करते हैं। और अगर हम मोलस्क की बात करते हैं बेटा, मोलस्क में जैसे स्नेल की बात करें तो ये यूरिक एसिड का रिमूव करते हैं, तो ये भी स्टेटमेंट यहाँ पर मैमल वाला गलत हो जाएगा। तो यूरिक एसिड नाइट्रोजनस वेस्ट यहाँ पर जो ऑप्शन है दोनों ऑप्शन सही, वो बर्ड और लिजर्ड हो जाएगा। Question number 39, holo enzyme is और एन। होलो एंजाइम बेटा कंप्लीट एंजाइम होता है और होलो एंजाइम में दो पार्ट होते हैं। एक तो बेटा इसमें एपो एंजाइम होता है, ठीक है, एक तो इसमें हो जाएगा एपो एंजाइम प्लस यहाँ पर कोफैक्टर हो जाएगा बेटा। एपो एंजाइम और कोफैक्टर ये मिलके होलो एंजाइम बनाते हैं। तो एपो एंजाइम तो प्रोटीन पार्ट और कोफैक्टर क्या है, नॉन प्रोटीन पार्ट है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही होगा, non protein and apo enzyme. Non protein की जगह कोफैक्टर आप रख सकते हैं। तो ये पहला जो स्टेटमेंट है ये सही होगा। NEET में लगातार ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Question number 40, Which of the following is grown to provide human food rich in protein, lipid, carbohydrate, vitamin and mineral? तो बेटा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं क्लोरेला के बारे में, तो क्लोरेला ऐसे फूड को प्रोड्यूस करती है जो प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड, विटामिन और मिनरल में रिच होता है। क्लोरेला एक ग्रीन एल्गा है जिसको फूड सप्लीमेंट के तौर पे स्पेस ट्रेवलर के द्वारा भी यूज किया जाता है। Question number 41, What is an eye of potato? बेटा पोटैटो में जो आई होती है वो एक्सिलरी बड का एग्जाम्पल है। आई पोटैटो एक्सिलरी बड का एग्जाम्पल है और इन्हीं एक्सिलरी बड से नए प्लांट का डेवलपमेंट होता है। Question number 42, the waste product produced in man are. Man में कौन सा वेस्ट प्रोडक्ट बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड, बिल्कुल। यूरिया एंड सॉल्ट, बिल्कुल ये भी प्रोड्यूस होते हैं। एक्सेस ऑफ वाटर, बिल्कुल, ये सभी एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट हो सकते हैं, तो ऑल आंसर हो जाएगा। Question number 43, which type of organism are PPLO? तो पीपीएलओ की बात बेटा बात करें, these are mycoplasma like. PPLO mycoplasma like organism होते हैं। वैसे बेटा माइकोप्लाज्मा को ही पीपीएलओ के नाम से जाना जाता है, pleuropneumonia like organism. Question number 44, under what condition the upright pyramid of biomass become inverted? कह रहे हैं कि जो बायोमास का पिरामिड है वो कब इन्वर्टेड हो जाएगा, ये आपको बताना है। तो अगर हम बेटा बात करते हैं यहाँ पर ग्रासलैंड इकोसिस्टम में, तो ग्रासलैंड इकोसिस्टम में बायोमास का पिरामिड अपराइट ही रहेगा। टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में भी अपराइट रहेगा, पॉन्ड इकोसिस्टम में इन्वर्टेड हो जाएगा, ट्री इकोसिस्टम में भी अपराइट ही रहेगा। तो आपको दो चीजें ध्यान रखनी है, बायोमास का पिरामिड पॉन्ड या एक्वेटिक इकोसिस्टम में इन्वर्टेड होता है और नंबर का पिरामिड ट्री डोमिनेटेड इकोसिस्टम में इन्वर्टेड होता है। बाकी ज्यादातर पिरामिड अपराइट ही होते हैं। Question number 45, meiosis 1 is also called heterotypic division और reduction cell division. Select the correct option by comparing the phase of the meiosis and their respective event from list 1 and 2. तो लिस्ट 1 क्या है? Phase of the meiosis, and list 2 में क्या लिखा? इवेंट दैट अकर। तो प्रोफेज 1 में बेटा आपको क्या लिख के दिया गया है? प्रोफेज 1 में लिखा है क्रॉसिंग ओवर अकर, तो ये तो सही है, प्रोफेज 1 में ही क्रॉसिंग ओवर होती है। मेटाफेज 1 में लिखा sister chromatid migrate to opposite pole, गलत है बेटा। सिस्टर क्रोमेटिड अपोजिट पोल की तरफ कब जाती हैं? एनाफेज 2 में, ठीक है। फिर एनाफेज 1 में क्या लिखा है? Homologous chromosome line up, homologous chromosome line up at the equator, तो ये भी गलत है बेटा। होमोलॉगस क्रोमोसोम इक्वेटर पे कब आते हैं? मेटाफेज 1 में। तो यहाँ पर बेटा आपका स्टेटमेंट 1 करेक्ट है और 2 एंड 3 फॉल्स है, तो आपका आंसर सी हो जाएगा। Question number 46, a root was described as adventitious root because. बेटा एडवेंटिशियस रूट की अगर हम बात करते हैं तो ऐसी रूट जो रेडिकल के अलावा कहीं से भी अराइज करे उसे एडवेंटिशियस कहते हैं। तो जैसे अगर कोई रूट प्लूम्यूल से अराइज करती है तो उसे हम क्या कहेंगे? एडवेंटिशियस रूट का नाम देंगे। Question number 47, Osmosis is the passage of water through a semi permeable membrane from. बेटा पहली चीज तो ये क्वेश्चन में ही गलती है, सेमी अब यहाँ नहीं होगा क्योंकि एनसीईआरटी ने अब हर जगह सेलेक्टिवली कर दिया है, तो पहले तो क्वेश्चन ही गलत है अब, है ना, सेलेक्टिवली यहाँ पर होना चाहिए। ऑस्मोसिस में सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू जो मूवमेंट होता है वाटर का वो कहाँ से कहाँ की तरफ होगा, higher concentration of water molecule से लोअर कंसंट्रेशन ऑफ वाटर की तरफ होगा, या आप ऐसे कह सकते हैं कि हाई वाटर पोटेंशियल से लो वाटर पोटेंशियल की तरफ मूवमेंट होगा। Question number 48, which of the following strategies is not a correct approach to reduce global warming? Global warming को रिड्यूस करने के लिए कौन गलत है? तो पहला क्या है, reducing the green house gas emission by limiting the use of fossil fuel, एकदम सही है। अगर फॉसिल फ्यूल पेट्रोल डीजल का यूज कम करेंगे तो CO2 कम रिलीज होगा और CO2 सबसे ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग में कंट्रीब्यूट करता है। फिर increase in vegetation cover particularly the forest for photosynthetic utilization of CO2, बिल्कुल ज्यादा ज्यादा प्लांट लगाएंगे ताकि वो CO2 को फोटोसिंथेसिस में यूटिलाइज कर सकें। Minimizing the use of nitrogen fertilizer in agriculture for reducing NO2 emission, ये भी सही है, ये भी काम करेंगे क्योंकि जो नाइट्रोजन फर्टिलाइजर से NO2 निकलता है, N2O निकलता है, ये भी ग्लोबल वार्मिंग में रोल प्ले करती हैं। और फिर क्या कह रहे हैं कि increasing the use of air conditioner, ये गलत है बेटा। Refrigerator unit and production of plastic, ये नहीं करेंगे बेटा क्योंकि एयर कंडीशनर का यूज ज़्यादा करेंगे, रेफ्रिजरेटर का यूज करेंगे तो सीएफसी ज़्यादा निकलेगा और जो सीएफसी होता है और जो, जो ज़्यादा दूसरे पोल्यूटेंट होते हैं ये भी ग्लोबल वार्मिंग में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। क्वेश्चन नंबर 49 है, which type of cell division occur in gonad. Gonad की बेटा बात करें, गोनाड का मतलब टेस्टिस और ओवरी, जहां पर सेक्स सेल का, गैमीट सेल का फॉर्मेशन होता है उन्हें गोनाड कहते हैं। तो टेस्टिस और ओवरी में गैमीट बनते हैं तो उन्हें गोनाड कहते हैं और गोनाड में माइटोसिस और मियोसिस दोनों सेल डिवीजन होते हैं। चलिए बेटा क्वेश्चन नंबर 50 है, gigantism and dwarfism are the disease related to. तो बेटा जाइगेंटिज्म और ड्वार्फिज्म जो होती हैं ये ग्रोथ हार्मोन की वजह से होने वाली बीमारी हैं और ग्रोथ हार्मोन एडिनोहाइपोफाइसिस यानी एंटीरियर पिट्यूटरी से सिक्रीट होता है। अगर ग्रोथ हार्मोन का सिक्रीशन ज़्यादा होगा तो जाइगेंटिज्म हो जाएगा और अगर ग्रोथ हार्मोन का सिक्रीशन कम होगा तो ड्वार्फिज्म नाम की बीमारी हो जाएगी। अगला सवाल देखिए question number 51, what is PAR range. PAR क्या है बेटा? Photosynthetically active radiation. Photosynthetically active radiation की रेंज होती है 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर। इसे विबग्योर भी कहा जाता है या इसी को विजिबल रेडिएशन के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 52, The respiratory quotient during cellular respiration would depend on. बेटा जो आरक्यू की वैल्यू होती है वो डिपेंड करती है किसके ऊपर? नेचर ऑफ सबस्ट्रेट के ऊपर डिपेंड करती है। अगर सबस्ट्रेट फैट है तो आरक्यू की वैल्यू 0.7 हो जाएगी, अगर प्रोटीन है सबस्ट्रेट तो आरक्यू की वैल्यू 0.9 हो जाएगी, और अगर कार्बोहाइड्रेट है तो आरक्यू की वैल्यू 1 हो जाएगी। तो यानी जैसे जैसे सबस्ट्रेट चेंज होगा आरक्यू की वैल्यू भी चेंज हो जाएगी। Question number 53, allergy is due to release of which of the chemical from mast cell and basophil. बेटा मास्ट सेल से हिस्टामिन और सीरोटोनिन को सिक्रीट किया जाता है और हिस्टामिन और सीरोटोनिन इन्हीं दोनों केमिकल की वजह से एलर्जी के सिम्टम आते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। Question number 54, how many ATP molecule are generated in Calvin cycle. बेटा कल के टेस्ट में भी मैंने कराया था कि अगर हम कैल्विन साइकिल की बात करते हैं बेटा, तो कैल्विन साइकिल में अगर आप देखेंगे बेटा तो कैल्विन साइकिल में 18 एटीपी मॉलिक्यूल यूटिलाइज होते हैं। ध्यान से करेंगे तभी हो पाएगा, यूटिलाइज होते हैं। यहाँ लिखा जनरेटेड, तो जनरेट तो जीरो, कोई नहीं जनरेट होता है। तो ये क्वेश्चन एक सेकंड में गलत कर देंगे आप, क्योंकि पहला ऑप्शन ही 18 दिया गया है। तो यूटिलाइज होते हैं बेटा कैल्विन साइकिल में, जनरेट नहीं होते हैं। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है 54। क्वेश्चन नंबर 55 है सोमैटोस्टैटिन is a. बेटा सोमैटोस्टैटिन कहाँ से निकलता है? हाइपोथैलेमस से। तो हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी के जो हार्मोन होते हैं बेटा वो कैसे होते हैं? पेप्टाइड हार्मोन होते हैं। कॉन्सेप्ट पता है तब आप कर पाओगे इस क्वेश्चन को। Question number 56, which of the following set is a flightless bird. बेटा फ्लाइटलेस बर्ड की अगर हम बात करते हैं तो स्टुथियो जिसे शुतुरमुर्ग कहा जाता है और एप्टिनोडाइट जिसे पेंगुइन के नाम से जाना जाता है। तो ये बेटा ऑस्ट्रिच है यहाँ पर स्टुथियो, और एप्टिनोडाइट की बात करें तो ये पेंगुइन है बेटा, और ये दोनों ही फ्लाइटलेस बर्ड होती हैं, ये दोनों फ्लाइटलेस बर्ड हैं। Question number 57, which is a common character between all the mammal. पहला है they are oviparous, तो ये गलत है बेटा क्योंकि मैमल, ज्यादातर मैमल वीवीपेरस होते हैं। They are herbivore, लेकिन बेटा ये सारे मैमल नहीं होते, जैसे लायन और टाइगर कार्निवोर होते हैं। फिर they are carnivore, ये भी गलत है बेटा क्योंकि गोट, काउ ये सब हर्बीवोरस नेचर के होते हैं। They have 7 cervical vertebrae, बेटा ये सभी मैमल का करेक्टर नहीं है, जैसे सी काउ में बात करें, ब्रेडिपस में बात करें तो उनमें सर्वाइकल वर्टिब्री का नंबर 7 नहीं होता है। तो यानी ये भी स्टेटमेंट सही नहीं, लेकिन अगर इन चारों में हम देखें तो ये सबसे करेक्ट है। तो बेटा अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो इस पे भी डिस्प्यूट हो सकता है क्योंकि जो डी ऑप्शन है इसके भी एक्सेप्शन है। Question number 58, biofortification involve breeding crop with higher level of vitamins, mineral, protein, healthier fat. Which of the following vegetable crop has been produced by IARI that have been enriched with vitamin C?
बायोफोर्टिफिकेशन कल ही बेटा मैंने लाइव सेशन में आपको बताया था। तो विटामिन सी एनरिच्ड कौन कौन होता है? बिटर गार्ड होता है, बथुआ होता है, मस्टर्ड और टोमेटो, ये होते हैं vitamin C enriched. Question number 59, a plant require magnesium for. Plant को मैग्नीशियम की जरूरत किसके लिए होती है? बेटा मैग्नीशियम की जरूरत प्लांट को होती है क्लोरोफिल की सिंथेसिस के लिए। क्लोरोफिल का जो रिंग स्ट्रक्चर होता है उसमें मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है। Question number 60, the gastric juice contain. बेटा गैस्ट्रिक जूस का सिक्रीशन गैस्ट्रिक ग्लैंड करती है स्टमक की, और इसमें पेप्सिन होता है, लाइपेज होता है और रेनिन एंजाइम पाए जाते हैं। तो ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61 में बेटा आपसे पूछा select the correct statement about biodiversity. तो अब पहला ऑप्शन है large scale planting of BT cotton has no adverse effect on biodiversity. बेटा ये गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि अगर बीटी कॉटन को लार्ज स्केल पे लगाएंगे तो इससे क्या होगा कि जो इंसेक्ट हैं, बहुत सारी इंसेक्ट स्पीसीज हैं जिनकी डेथ हो जाएगी और इससे बायोडाइवर्सिटी घटेगी, तो ये गलत है। Western Ghat have a very high degree of species richness and endemism, एकदम सही। वेस्टर्न घाट की बात करें बेटा तो ये बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट है, तो यहाँ पर एंडेमिज्म पाई जाती है और हाई लेवल में स्पीसीज रिचनेस है। Conservation of biodiversity just a fad pursued by the developed countries, गलत है बेटा। कंजर्वेशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी बेटा सभी का एक लक्ष्य होना चाहिए और ये सभी की जिम्मेदारी, चाहे वो डेवलप कंट्री हो या डेवलपिंग कंट्री हो। The desert area of Rajasthan and Gujarat have a very high level of desert animal species as well as numerous rare animal. बेटा डेजर्ट में बायोडाइवर्सिटी बहुत ही कम होती है, यहाँ पर लिखा है वेरी हाई लेवल, तो ये गलत है क्योंकि डेजर्ट में जो बायोडाइवर्सिटी उसका लेवल बहुत ही कम होता है, तो करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर बी हो जाएगा। Question number 62, make the correct statement with respect to GIFT. GIFT क्या है? Zygote intrafallopian transfer. तो बेटा इसमें क्या करते हैं कि जो women's egg is fertilized outside the body and then zygote is transferred to the fallopian tube. नाम ये जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर, इंट्राफेलोपियन यानी जाइगोट को फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफर कराया जाता है, एग को फर्टिलाइज कराया जाता है बॉडी के बाहर टेस्ट ट्यूब में। अगर ऑप्शन सी आप देखें, women's egg is fertilize outside the body and then zygote is transfer into the uterus, तो इसे इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर का नाम देंगे, intra uterine transfer.
अगर ए ऑप्शन देखें, ova collected from a female donor are transfer to the fallopian tube to facilitate zygote formation, तो इस टेक्निक को गिफ्ट के नाम से जाना जाएगा, gamete intra fallopian transfer. Question number 63, which of the following is a correct match between crop variety and resistance to disease. तो बेटा यहाँ पर जो आपको जैसे पहला ऑप्शन दिया गया है, पहला जो ऑप्शन बेटा दिया गया है कि क्रॉप व्हीट है, इसकी वैरायटी हिमगिरी है और ये रेजिस्टेंट है वाइट रस्ट से, ये गलत है बेटा। जो हिमगिरी होती है ये रेजिस्टेंट होती है हिल बंट से और इसके अलावा लीफ एंड स्ट्राइप रस्ट से, तो ये गलत हो गया। दूसरा क्या है बेटा, ब्रेसिका की वैरायटी यहाँ पर दी गई है पूसा सदाबहार, जो कि गलत है क्योंकि पूसा सदाबहार चिली की वैरायटी है। तीसरा काउपी, काउपी की वैरायटी पूसा कोमल जो बैक्टीरियल ब्लाइट से रेजिस्टेंट है, ये सही है। चौथा है चिली पूसा स्वर्णिम, जो कि गलत है बेटा, पूसा स्वर्णिम ब्रेसिका की वैरायटी है। क्वेश्चन नंबर 64 में कहा है which of the following is not a correct statement, मतलब गलत आपको ढूंढना है। पहला स्टेटमेंट क्या है, a herbarium houses dried pressed and preserve plant specimen, सही है। Botanical garden have a collection of living plant for reference, ये भी सही है। A museum has a collection of photograph of plant and animal, गलत है बेटा, फोटोग्राफ नहीं रखे जाते म्यूजियम में, स्पेसिमेन होते हैं। Key is a taxonomic aid for identification of specimen, सही है, तो यहाँ पर सी इनकरेक्ट हो जाएगा, यही आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 65, ये क्वेश्चन आज ही मैंने आपको लाइव सेशन में कराया था बेटा। फास्फोरस साइकिल आपको दी गई है और इसमें से आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, तो देखते हैं स्टेटमेंट यहाँ पर और फिर जो ऑप्शन आपको दिए गए उनको चेक करते हैं। आपको क्या बताना है, इनकरेक्ट, ठीक है, देखते हैं जरा। पहला ऑप्शन है it represent phosphorus cycling in an aquatic ecosystem, गलत है बेटा, ये टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम की फास्फोरस साइकिल है। दूसरा क्या है, it represent phosphorus cycling in a terrestrial ecosystem, ये सही है। फिर क्या कहा गया, the natural reservoir of phosphorus is forest rocks, गलत है बेटा, जो नेचुरल रिजर्वायर होता है बेटा वो रॉक्स होती हैं, यहाँ पर फॉरेस्ट रॉक लिखा है, ये गलत है। फिर क्या लिखा है, there is a respiratory release of phosphorus into the atmosphere, ये भी गलत है, there is no respiratory release होगा बेटा। फिर gaseous exchange of phosphorus between organism and environment does not occur, ये सही है। तो आपसे क्या पूछा, इनकरेक्ट, तो कौन सा इनकरेक्ट है, 1 3 एंड 4, 1 3 एंड 4, 1 3 और 4 इनकरेक्ट है, तो बी आंसर आपका सही हो। Question number 66, which of the following pair has a haploid structure.
तो बेटा यहाँ पर देखिए न्यूसेलस, न्यूसेलस डिप्लॉयड स्ट्रक्चर होता है, एंटीपोडल सेल हैप्लॉयड होती हैं, तो दोनों हैप्लॉयड नहीं तो यानी आंसर नहीं हो सकता है। एंटीपोडल सेल हैप्लॉयड होती हैं, एक्सेल हैप्लॉयड होती हैं, यानी यही आंसर आपका हो जाएगा। फिर यहाँ एंटीपोडल सेल हैप्लॉयड हो जाएंगी, मेगास्पोर मदर सेल डिप्लॉयड हो जाएंगी, न्यूसेलस की सेल डिप्लॉयड हो जाएंगी, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस ट्रिप्लॉयड हो जाएगा। तो दोनों हैप्लॉयड स्ट्रक्चर बी ऑप्शन में है। Question number 67, identify the molecule A and B shown below and select the right option giving their name and occurrence. तो बेटा एक ए फिगर आपको दिखाया गया, दूसरा बी फिगर आपको दिखाया गया है। अब जो ए फिगर आपको दिया गया, दोनों फिगर एनसीईआरटी के बेटा। ए जो आपको दिखाया गया ये लेसिथिन है जो कि सेल मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है, है ना। और जो बी फिगर आपको दिखाया गया बेटा, ये बी फिगर आपको दिखाया गया, देखिए यहाँ पर यूरेसिल है और ये शुगर से अटैच, तो शुगर यूरेसिल क्या है, बेस, और बेस शुगर से अटैच होगा तो क्या हो जाएगा बेटा, ये न्यूक्लियोसाइड बन जाएगा। तो अब यहाँ पर ए ऑप्शन तो करेक्ट है कि लेसिथिन सेल मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है। अब जो बी ऑप्शन है बेटा, ये एक्चुअली आप इसको क्या कहोगे, यूरिडीन कहोगे। ये यूरिडीन है जो फॉस्फेट से मिलके यूरिडाइलिक एसिड बनाता है। तो ये तो बी ऑप्शन में you, B को लिखा है यूरिडाइलिक एसिड, गलत है बेटा, ये यूरिडीन दिखाया गया है। या फिर डी ऑप्शन में बी को लिखा है यूरेसिल डीएनए में, ये भी गलत है बेटा। ए ऑप्शन को लिखा है ट्राइग्लिसराइड डीएनए में, ये भी गलत है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 68, ये आपके सीबीएसई में बेटा पूछा गया है। Examine the figure A to D given below and select the right option and which of the following structure A B C D. बेटा ए बी सी और डी आपको बताने हैं। ये सीबीएसई मेंस में पूछा गया था 2010 में। सीबीएसई को ही अब neet के नाम से हम जानते हैं ना। तो देखिए ये जो आपको दिखाया गया बेटा, ये फिगर पहचानिए, वाटर हाइसिंथ है, और वाटर हाइसिंथ में क्या होता है, ऑफसेट होता है। तो देखिए एक ऑप्शन आपने पता कर लिया, बाकी सारे ऑप्शन अपने आप खत्म हो गए। बी क्या हो जाएगा, that is N three D O four हो जाएगा, मार्केंशिया का फिगर है। सी जो फिगर एम्ब्रियो सैक का है बेटा, और इसमें तीन एंटीपोडल आपको दिखाई गई है ना, ये तीन एंटीपोडल सी पे हैं। और ये कारा का फिगर है बेटा, और कारा में ऊपर की तरफ उगोनियम होता है और नीचे की तरफ जो होता है वो एंथ्रीडियम होता है। तो आपका सी आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Question number 69, which of the following group of organism are ecologically similar? कौन से इकोलॉजिकली सिमिलर हैं? अब बेटा यहाँ पर ये क्वेश्चन आपको याद करना पड़ेगा। इकोलॉजिकली सिमिलर की बात करें, बायोनीट में भी क्वेश्चन दिया गया है। मोनेरन्स और फंजाई की बात करें तो इकोलॉजिकली सिमिलर हैं, यानी आप दोनों को डीकंपोजर कहेंगे। Question number 70, longest bone of human body. Longest bone बेटा हमारी बॉडी की सबसे जो लॉन्गेस्ट बोन कल मैंने आपको कराया था लाइव सेशन में, that is femur, NCERT में आपको भी दी गई है।
Question number 71, among the following which characteristic feature is not applicable to BT cotton. करें यहाँ पर बीटी कॉटन के लिए कौन सा इनकरेक्ट है? तो पहला है BT is a abbreviated term for botulinum toxin, गलत है बेटा। बीटी टर्म किसके लिए है? बैसिलस थुरनजेंसिस के लिए, बैसिलस थुरिनजेंसिस के लिए, तो यही बेटा यहाँ पर गलत हो जाएगा। बाकी ऑप्शन भी देख लीजिए। Such cotton is resistant to army worm and beetle, एकदम सही है। The toxin is activated in body of insect, एकदम सही है। The toxin is coated by the gene name cry, ये भी सही है। तो गलत स्टेटमेंट आपसे पूछा गया था, तो ए आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 72, ये भी आपके NEET में पूछा जा चुका है बेटा। यहाँ पर देखिए, observe the given diagram and read the statement carefully, identify the correct one. ठीक है, देखिए यहाँ पर ए, बी, सी और डी आपको दिखाए गए हैं। तो अब यहाँ पर क्या लिखा है, A carries urine and sperm. A बेटा क्या है, ये ए जो आपको दिखाया गया वास डिफरेंस है, तो वास डिफरेंस स्पर्म को तो कैरी करता है लेकिन यूरिन कैरी नहीं करता, मतलब ये गलत हो जाए। अब बी ऑप्शन सेकंड में क्या लिखा, B secrete a fluid that help in the lubrication of the penis. ठीक है, अब बी यहाँ पर जो बेटा आपको दिखाई गई है, बी बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड आपको दिखाई गई है, और जो बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड होती है बेटा इसका सिक्रीशन पेनिस को लुब्रिकेट करता है, तो ये सही हो जाएगा। फिर लिखा है D produces testosterone but not sperm. D, अब डी बेटा यहाँ पर ये टेस्टिस आपको दिखाया गया और टेस्टिस टेस्टोस्टेरोन को भी प्रोड्यूस करता है और स्पर्म को भी प्रोड्यूस करता है, तो ये गलत हो जाएगा। फिर कह रहा सी स्टोर स्पर्म, जो सी बेटा आपको दिखाया गया ये एपिडिडाइमिस आपको दिखाया गया और ये स्पर्म को स्टोर करता है, तो इसका मतलब सेकंड और फोर करेक्ट हो जाएगा, तो ऑप्शन आपका सी सही होगा। Question number 73, study the pedigree chart given below. ये एग्जाम में बेटा पूछा गया व्हाट डज it show. बेटा ये जो पेडिग्री आपको दी गई है ये ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट की पेडिग्री दी गई है। अब ऑटोसोमल रिसेसिव ट्रेट की जो पेडिग्री है उसमें फिनाइल कीटोन्यूरिया एक ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, तो यही सही होगा। ये एनसीईआरटी में बेटा आपको पेडिग्री दी गई है। और एक चीज़ और ध्यान दीजिए, पेडिग्री के क्वेश्चन करने के तरीके मैंने आपको बता रखे हैं, वीडियो आप इस चैनल पे सर्च कर सकते हैं। चैनल पे बेटा नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। डेली बेसिस पे एनटीए का जो टेस्ट पेपर अपलोड होता हूँ वह यहाँ पर मैं सॉल्व कराता हूँ आपको। Question number 74, which is the following is wrongly match pair. Tuber potato सही है बेटा, राइजोम जिंजर में एकदम सही, बल्बिल अगेव में एकदम सही है, लीफ बड बनाना गलत है बेटा। लीफ बड कहाँ पाई जाती हैं? बनाना में नहीं होती है, लीफ बड पाई जाती है ब्रायोफिलम में, तो यहाँ पर डी गलत हो जाएगा। Question number 75, There are following pair of the human skeleton skeletal part are correctly match with their respective inclusive skeletal category and one pair is not matched. Identify the non-matching pair. पहला ऑप्शन बेटा है sternum and rib axial skeleton, बिल्कुल सही बेटा, जो स्टर्नम और रिब है ये एक्सियल स्केलेटन का हिस्सा बनाते हैं। Clavicle and glenoid cavity pelvic girdle, ये गलत है बेटा, क्लेविकल और ग्लेनॉइड कैविटी पेक्टोरल गर्डिल का हिस्सा है, तो ये गलत स्टेटमेंट हो गया यहाँ पर, pectoral girdle. Humerus and ulna ये अपेंडिकुलर स्केलेटन का पार्ट है, ये भी सही है। Malleus and stapes ear ossicle है, ये भी सही है। तो आपसे क्या पूछा है, नॉन मैचिंग, तो बेटा नॉन मैचिंग बी हो जाएगा, तो बी आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर। Question number 76, which one of the following statement is wrong with respect to RMS, res-, uh, that is restriction modified system as the foundation of recombinant DNA technology. अब बेटा यहाँ पर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की अगर हम बात करते हैं, देखिए पहला ऑप्शन क्या है, restriction endonuclease identifies introduce foreign DNA and cut into pieces, सही है। रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस डीएनए को पीसेस में कट कर सकता है, तो ये सही स्टेटमेंट आपसे क्या पूछा, रॉन्ग पूछा है। Modification enzyme add a methyl group to one और two bases usually within the recognition site of the restriction endonuclease enzyme. बेटा 1963 में दो एंजाइम का पता चला था ई कोलाई में, एक मिथाइल ग्रुप को ऐड करता था, वही वाला पॉइंट है ये, है ना। फिर कह रहे हैं restriction endonuclease can cleave any palindromic sequence, गलत बेटा, एक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम एक पर्टिकुलर पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस पे कट कर सकता, तो ये गलत, एनी लिखा हुआ ये गलत हो जाएगा। Restriction enzyme restrict the propagation of foreign DNA of bacteriophages in the host bacteria, एकदम सही बेटा। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम एक्चुअली बैक्टीरिया में बैक्टीरियोफेज की ग्रोथ को रोकता है, तो रॉन्ग स्टेटमेंट क्या हो जाएगा बेटा, सी, तो सी आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा। Question number 77, given below the diagrammatic representation of one of the category of small molecular weight organic compound in living tissue, identify the category shown and one blank component X in it. तो बेटा यहाँ पर X आपको पहचानना है, ठीक है, और फिर इस कंपाउंड को भी आपको पहचानना है। तो आप देखिए कि यहाँ पर ये आपको शुगर बेटा दिखाई गई, ठीक है, ये शुगर के ऊपर ये आपको शुगर यहाँ पर दिखाई गई है और इस शुगर के साथ एक्स को अटैच करके दिखाया गया है। तो अब यहाँ पर कैटेगरी बेटा देखिए क्या लिखा हुआ, कैटेगरी में लिखा कोलेस्ट्रॉल, तो ये तो नहीं हो सकता है, ये शुगर है तो ये कैटेगरी कोलेस्ट्रॉल गलत है बेटा, है ना, ये ऑप्शन गलत हो गया। फिर कैटेगरी में कह रहा अमीनो एसिड, ये भी गलत हो गया। फिर कैटेगरी में कह रहा न्यूक्लियोटाइड, तो ये भी गलत हो गया।
फिर कैटेगरी में करा न्यूक्लियोसाइड, तो अगर बेटा यहाँ पर मैं यूरेसिल रख दूं, एक्स की जगह पर यूरेसिल रख दूं कंपोनेंट में, और ये शुगर है तो शुगर हो गया, और यूरेसिल क्या है, बेस है, तो दोनों मिलके क्या बना लेंगे, न्यूक्लियोसाइड का फॉर्मेशन कर लेंगे। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अब ऐसा जरूरी नहीं कि यहाँ पर एग्जाम में यूरेसिल ही दिया जाए, यहाँ पर हो सकता है कि आपको यूरेसिल की जगह पर ग्वानिन दे दिया जाए, साइटोसिन दे दिया जाए, तो कोई भी बेस अगर शुगर से मिलेगा तो न्यूक्लियोसाइड ही बनेगा। Question number 78, a leaf peeling of Tradescantia is kept in medium having 10% NaCl. After a few minutes, if we observe the leaf peel under the microscope, we are likely to see. तो हम क्या देखेंगे बेटा, अगर हम 10% NaCl में रखेंगे तो 10% जो NaCl होगा बेटा, आप जरा समझिएगा इसको, 10% जो NaCl में हमने लीफ को रखा है, ठीक है, तो 10% NaCl क्या हो गया, that is hypertonic, ठीक, ये हो गया हाइपरटोनिक। और लीफ की जो सेल हो गई इसकी कंडीशन में क्या हो गई, हाइपोटोनिक हो गई। अब वाटर का मूवमेंट बेटा देखिए, जितना ज़्यादा कंसंट्रेशन होगा उसका वाटर पोटेंशियल उतना ही कम हो जाएगा। तो हाइपरटोनिक का वाटर पोटेंशियल कम हो गया तो लीफ से, और पानी का मूवमेंट किधर से किधर होता है, हाई से लो की तरफ, तो लीफ से पानी क्या होगा, बाहर आ जाएगा। तो exit of water from the cell, ये आपका आंसर हो जाएगा। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है बेटा, ये केवल आप पढ़ के रट्टा मार के नहीं कर सकते, इसके लिए कॉन्सेप्ट आपको जानना पड़ेगा, वाटर पोटेंशियल का कॉन्सेप्ट जो एनसीईआरटी ने दिया है। Question number 79, what are the adaptations in an animal that live in water scarcity condition. बेटा वाटर स्कार्सिटी मतलब जहां पे पानी की कमी होती है उस कंडीशन में जो एनिमल रहते हैं उनमें क्या क्या अडॉप्टेशन हो सकते हैं। Having a thick coat to minimise evaporative desiccation, बिल्कुल सही है, उनमें थिक कोट बॉडी पे हो सकता है ताकि इवेपोरेशन से जो, जो वाटर का लॉस होता है उससे बचा जा सके। Oxidising stored fat to produce water as a by product, kangaroo rat में एनसीईआरटी ने कहा है कि इंटरनल फैट ऑक्सीडेशन होता है जिससे वाटर बाई प्रोडक्ट के रूप में बनता है, तो ये भी सही है। Producing very concentrated urine and solid faeces, बिल्कुल कंगारू रेट का ये भी कैसे बेटा, कंगारू रेट अपनी यूरिन को कंसंट्रेट करता है वाटर लॉस को कम करने के लिए, ठीक है, तो आप आंसर क्या हो जाएगा, all. Question number 80, mark the non invasive technique without any side effect to diagnose the cancer of internal organ. बेटा इंटरनल ऑर्गन के लिए नॉन इन्वेजिव टेक्निक बिना किसी साइड इफेक्ट की जो होती है that is magnetic resonance imaging, ये है सेफेस्ट टेक्निक, ये सबसे सेफेस्ट टेक्निक है बेटा, सेफेस्ट भी है और सबसे एक्यूरेट टेक्निक भी है, ये आप याद रखेंगे, इंस्पेक्शन में मैंने आपको पढ़ाया है। Question number 81, Based on the given process identify the correct match for A B C D from the following option. तो बेटा ये एक्चुअली आपको क्या दिया गया, ये ग्लूकोज है, यहाँ से पायरुविक एसिड बन रहा है, फिर सी ओ टू प्रोड्यूस हो रहा है, तो इसका मतलब ग्लूकोज से पायरुविक एसिड बन रहा है, ये तो ग्लाइकोलिसिस हो गया है ना। फिर सी ओ टू बन रहा है तो इसका मतलब यहाँ पर इथाइल अल्कोहल बनेगा, क्योंकि इथाइल अल्कोहल जब बनेगा तब सी ओ टू प्रोड्यूस होगा पायरुविक एसिड से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या बन सकता है यहाँ पर। ग्लूकोज से पहले करें ए बन रहा और इससे थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड का फॉर्मेशन हो रहा है। तो बेटा ग्लूकोज से अगर हम बात करते हैं पीजीएल, ग्लूकोज से पीजीएल अगर बनेगा यहाँ पर तो पीजीएल से थ्री फास्फोग्लिसरिक एसिड का फॉर्मेशन होगा, तो ये तो सही कि यहाँ पर पीजीएल होगा। अब देखिए ए और बी ऑप्शन में पीजीएल आपको दिया गया ए पे, तो दो ऑप्शन सही, दो ऑप्शन ऐसे ही खत्म हो गए। अब बेटा यहाँ पर देखिए बी से आपको दिखाया गया पायरुविक एसिड का फॉर्मेशन होता है, तो बेटा बी से पायरुविक एसिड जो फास्फोइनॉल पायरुवेट होता है इससे पायरुविक एसिड बनता है, तो ए और बी दोनों ऑप्शन में आपको बेटा फास्फोइनॉल पायरुवेट दिए गए, यानी अभी आप ए और बी में अंतर नहीं कर सकते कौन सा आंसर होगा। अब सी को देखिए बेटा यहाँ पर और डी को देखिए, पायरुविक एसिड में तीन कार्बन है। अब यहाँ पर जब पायरुविक एसिड से डी बनता है तो एक सी ओ टू निकलती है, मतलब एक कार्बन यहाँ पे आ गई, तो इसका मतलब दो कार्बन वाला कंपाउंड बनेगा यहाँ पर। तो दो कार्बन वाला कंपाउंड कौन है, ethyl alcohol, C two H five O H, यानी डी क्या है, C two H five O H होगा। यहाँ पर डी में लैक्टिक एसिड लिखा जो कि गलत है ना, और जो सी है इससे लैक्टिक एसिड बनेगा क्योंकि लैक्टिक एसिड में तीन कार्बन होती हैं। जब लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन होता है तो सी ओ टू रिलीज नहीं होता, तो करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया सवाल ये आपको दिया गया है और प्रीवियस ईयर में पूछा भी जा चुका है। Question number 82, which kind of plant are required for uninterrupted dark period flowering. अब ये क्वेश्चन बेटा एनसीईआरटी में नहीं दिए गए हैं, लेकिन अगर आप बायोनीट लगाते हैं तो उसमें आपको ये क्वेश्चन दिए गए हैं। जो शॉर्ट डे प्लांट होते हैं उनमें जो डार्क पीरियड है वो अनइंटरप्टेड होना चाहिए। अगर डार्क पीरियड में लाइट का फ्लैश मिल जाएगा तो उनमें फ्लावरिंग नहीं होगी। Question number 83, phenylketonuria is an inherited disease which refers to. पहला है decrease in phenylalanine in tissue and blood. तो बेटा फिनाइल कीटोन्यूरिया की अगर हम बात करते हैं तो इसमें जो फिनाइल एलेनिन होता है इसका कंसंट्रेशन टिश्यू और ब्लड में बढ़ जाता है, तो यहाँ लिखा है डिक्रीज, है ना, तो ये गलत है क्योंकि इंक्रीज होता है, तो गलत स्टेटमेंट हो गया। इंक्रीज इन फिनाइल की phenyl pyruvic acid in tissue and blood, ये सही स्टेटमेंट है क्योंकि फिनाइल कीटोन्यूरिया में क्या होता है, जो फिनाइल एलेनिन होता है ये फिनाइल पायरुविक एसिड में चेंज हो जाता है। Elimination of sugar in urine गलत है बेटा, यूरिन में फिनाइल पायरुविक एसिड का एक्सक्रीशन होता है। Elimination of gentisic acid in urine, वैसे यहाँ पर जेनेटिसिक एसिड होना चाहिए था यूरिन में, गलत लिख गया है बेटा। तो मैंने कहा कि यहाँ पर फिनाइल पायरुविक एसिड का एलिमिनेशन यूरिन में होता, तो केवल बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर 84 में कहा है what is not true about sclereid. बेटा स्क्लेरीड जो होते हैं ये स्क्लेरेनकाइमा होते हैं, स्क्लेरेनकाइमा। तो पहला ऑप्शन दिया है these are parenchyma syllabus, यहीं पे गलत हो गया पहला ऑप्शन। दूसरा these are elongated and flexible with tapered end, सही है। These are commonly found in the cell of nuts, pulp of guava pear etcetera, ये भी सही एनसीईआरटी में दिया गया। These cell also provide support, ये भी सही है। ये गलत है क्योंकि जो स्क्लेरीड है स्क्लेरेनकाइमा होते हैं और यही पूछा गया not true, तो यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। Question number 85, given below the diagrammatic sectional view of the mammary gland, select the option which indicate the correct labeling. तो बेटा यहाँ पर जो आपको लेबलिंग दिखाई गई है, इस लेबलिंग में ये देखिए मैंने कहा भी था और ये देखिए यहाँ पूछा भी है, जो डी आपको बेटा यहाँ मसल दी गई that is pectoralis major muscle, ये पेक्टोरलिस मेजर मसल बेटा आपको दिखाई गई है। और बाकी अगर मैं ऑप्शन यहाँ पर आपको बताता हूँ तो कौन-कौन से ऑप्शन होंगे देख लीजिए जरा। यहाँ पर बेटा जो सी को इंडिकेट किया गया है, जो सी यहाँ पर इंडिकेट किया गया है ये मैमरी डक्ट है जो कि लैक्टिफेरस डक्ट लिखा है इसलिए गलत है। बी की बात करें बेटा तो बी यहाँ पर एम्पुला है जो कि मैमरी एल्वियोलस इंडिकेट किया गया, गलत है। ए की बात करें तो ए लैक्टिफेरस डक्ट है जिसको एम्पुला कहा गया तो ये भी गलत है। डी है पेक्टोरलिस मेजर मसल, ये मैंने अपनी बायोनीट बुक में भी ऐसी डायग्राम दिया था और ये सीधा डायग्राम आपको यहाँ पर भी दिया गया है। Question number 86, the blood of cockroach contain no respiratory pigment, it means that. Cockroach के ब्लड में कोई भी रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं होता है, इसका मतलब ये हुआ कि ऑक्सीजन डायरेक्टली टिश्यू में पहुंचती है डिफ्यूजन के द्वारा, यहाँ पर गैसेस को ट्रांसपोर्ट करने के लिए कोई भी पिगमेंट नहीं पाया जाता है। Question number 87, select the correctly matched one from the following. तो बेटा यहाँ पर जो ऑप्शन आपको दिए गए जरा चेक करते हैं। नाइट्रोसोमोनास आपको दिया गया, नाइट्राइट को नाइट्रेट में कहा गया चेंज करता है, तो बेटा ये गलत स्टेटमेंट है क्योंकि नाइट्रोसोमोनास क्या करता है, अमोनिया को नाइट्राइट में चेंज करता है, ठीक है, तो ये गलत है पहला। दूसरा में लिखा थायोबैसिलस डीनाइट्रिफिकेशन करता है, एकदम सही है। Nostoc free living nitrogen fixer, ये भी सही है। एजोटोबैक्टर एनरोबिक नाइट्रोजन फिक्सर, ये गलत है बेटा। एजोटोबैक्टर क्या होता है, एजोटोबैक्टर एरोबिक नाइट्रोजन फिक्सर होता है, तो ये भी गलत स्टेटमेंट है। तो आपसे क्या पूछा, करेक्टली मैच, तो कौन करेक्टली मैच है, सेकंड एंड थर्ड, तो आपका आंसर सी हो जाएगा।
Question number 88, in the flowering plant archisporium give rise to. बेटा आर्कीस्पोरियम की अगर हम बात करते हैं, ये भी एनसीईआरटी में नहीं दिया गया है। फ्लावरिंग प्लांट में जो आर्कीस्पोरियम होता है बेटा, ये वॉल का फॉर्मेशन भी करता है और स्पोरोजिनस सेल का फॉर्मेशन भी करता है, तो ये आपको याद करना है। ये जो मेगा, अ, माइक्रोस्पोरेंजियम होता है उसके बारे में आपको बताया गया है। Question number 89, which of the following is a restriction endonuclease. तो बेटा यहाँ पर जो हिंदी 2 आपको दिया गया ये रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज का एग्जाम्पल है। प्रोटीएज की बात करें बेटा तो प्रोटीएज हो गया, डीएनएज हो गया, आरएनएज हो गया, इनमें से कोई भी रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज नहीं है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है कि gelatin has been obtained from. तो एनसीईआरटी ने लिखा कि जिएटिन को ऑब्टेन किया जाता है कॉर्न कर्नेल से, कॉर्न कर्नेल से ऑब्टेन किया जाता है। तो कॉर्न क्या है बेटा, मेज हो जाएगा, तो आंसर सी हो जाएगा। तो बेटा मुझे उम्मीद है कि आपको एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा, क्योंकि मैं साथ में ये भी बताता रहता हूँ कि कौन सा पॉइंट एनसीईआरटी से है, कौन सा एनसीईआरटी के बाहर से है। तो एनसीईआरटी के बाहर के टॉपिक के लिए बेटा हम क्या कर रहे हैं, इस समय एक लाइव क्लास डेली मैं करता हूँ 12 बजे, उसमें मैं आपको ये क्वेश्चन कराता हूँ जो एनसीईआरटी के बाहर के हैं, तो उससे आपको बहुत बेनिफिट होगा। और ये जो एनटीए के क्वेश्चन, इनसे आपको बहुत फायदा मिलेगा, इनको बस आप करते रहिएगा। रोज मैं 90 क्वेश्चन अपलोड कर रहा हूँ, इनको आप जरूर अच्छी तरीके से करते रहिए बेटा। और अगर आपको ये पसंद आ रहा हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक करके आप बता सकते हैं। अगर अच्छा नहीं लग रहा तो आप डिसलाइक जरूर करिए। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आपके NEET के लिए बेस्ट ऑफ लक।